Great morning students. I hope all are fine and safe at your home. बच्चों, कल हमने हिंदी व्याकरण में क्रिया को पढ़ा था। आज हम काल को पढ़ेंगे। काल मीन्स समय। जो टाइम होता है उसे ही काल कहते हैं। इंग्लिश में काल को हम टेंस कहते हैं। टेंस मीन्स काल। काल में समय। क्रिया के जिस रूप से हमें उसके होने के समय का बोध हो उसे काल कहते हैं। क्रिया जो हम काम करते हैं वह किस समय पर हुआ है, हमें उसका बोध होता है तो वह काल कहलाता है। काल के तीन भेद होते हैं, भूतकाल, वर्तमान काल, भविष्यत काल। आज हम अपने पाठ में काल के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए अब हम अपने पाठ को पढ़ते हैं। पाठ ग्यारह, काल मीन्स टेंस। जुड़िए और समझिए। अब आप सभी बच्चे मेरे साथ जुड़ जाएँगे और इसे समझेंगे। दिए गए वाक्यों को ध्यान से पढ़िए और पूछे गए प्रश्नों के उत्तर बताइए। तनु मुंबई गई थी। तनु मुंबई जा रही है। तनु मुंबई जाएगी। पहले वाक्य में क्रिया कब हुई? भूतकाल में तनु मुंबई गई थी, मीन्स बीते समय में गई थी वो। तनु दूसरे वाक्य में कब हो रही है? तनु मुंबई जा रही है, मीन्स हाल में जा रही वो, मीन्स वर्तमान समय में हो रही है ये क्रिया। एंड तीसरे वाक्य में कब होगी? तनु मुंबई जाएगी, मीन्स भविष्य में जाएगी वो। गॉट इट? आगे देखिए, इन प्रश्नों के उत्तर देने पर आपको क्रिया के अलग-अलग रूपों से उसके होने के समय का बोध हुआ, अर्थात क्रिया के काल का ज्ञान हुआ। काल का अर्थ है समय। काल का क्या अर्थ है? समय। गई थी अर्थात बीता हुआ समय, जा रही है अर्थात वर्तमान समय, तथा जाएगी अर्थात आने वाला समय। इस प्रकार क्रिया के जिस रूप से उसके होने के समय का बोध हो उसे काल कहते हैं।
काल के बदलने पर क्रिया का रूप भी बदल जाता है। जैसे मनोज गिलास में पानी भर रहा था। अब था गया तो ये कौन सा समय है? बीता हुआ समय। क्रिया के जिस रूप से उसके होने के समय का बोध हो उसे काल कहते हैं। जैसे हम पाठ पढ़ रहे हैं। आगे देखिए, मनोज गिलास में पानी भर रहा है। रहा है तो कौन सा समय? वर्तमान समय। मनोज गिलास में पानी भर देगा मीन्स आने वाला समय, आने वाले समय में वो पानी भर देगा गिलास में। इस आधार पर काल के तीन भेद होते हैं। कितने भेद होते हैं काल के? तीन। भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्यत काल। भूतकाल, भूत मीन्स बीता हुआ समय, काल, काल मीन्स समय, अर्थात बीता हुआ समय। मैं नाना जी के घर गया था। दिव्या ने कल भी अच्छा नृत्य किया था। आगे देखिए, इन वाक्यों में गया था और किया था शब्दों से क्रिया के बीते हुए समय में होने का बोध हो रहा है। गया था और किया था शब्दों से क्रिया के बीते हुए समय का बोध हो रहा है। इस प्रकार क्रिया के जिस रूप से उसके बीते हुए समय में होने का बोध हो उसे भूतकाल कहते हैं। दोबारा देखिए, काल के तीन भेद होते हैं। भूतकाल मीन्स बीता हुआ समय, वर्तमान काल चल रहा समय, भविष्यत काल अर्थात आने वाला समय। भूतकाल क्रिया के जिस रूप से उसके बीते हुए समय में होने का बोध हो उसे भूतकाल कहते हैं। जैसे मैं नाना जी के घर गया था। सेकंड है वर्तमान काल। वर्तमान अर्थात चल रहा समय। हम पढ़ रहे हैं, गरिमा सो रही है। इन वाक्यों में पढ़ रहे हैं और सो रही है शब्दों से क्रिया के चल रहे समय में होने का बोध हो रहा है। इस प्रकार क्रिया के जिस रूप से उसके वर्तमान समय में होने का बोध हो, उसे वर्तमान काल कहते हैं। दोबारा से फिर देखिए, क्रिया के जिस रूप से उसके वर्तमान समय में होने का बोध हो, उसे वर्तमान काल कहते हैं। जैसे हम पाठ पढ़ रहे हैं, मीन्स हम पाठ को अभी पढ़ रहे हैं। आगे देखिए नेक्स्ट हमारा नंबर थ्री, भविष्यत काल। भविष्यत अर्थात आने वाला समय। थोड़ी देर में पत्र लिखूंगी। रिया अपना जन्मदिन मनाएगी। आगे देखिए, इन वाक्यों में लिखूंगी या मनाएगी शब्दों से क्रिया के आने वाले समय में होने का बोध हो रहा है। इस प्रकार क्रिया के जिस रूप से उसके आने वाले समय में होने का बोध हो, उसे भविष्यत काल कहते हैं। दोबारा से फिर देखिए, भविष्यत काल किसे कहते हैं? क्रिया के जिस रूप से उसके आने वाले समय में होने का बोध हो, उसे भविष्यत काल कहते हैं। जैसे मैं कल आगरा जाऊंगा। आगे देखिए, विशेष, कुछ विशेष बातें हैं। देखिए, जो क्रियाएं आप सदा करते हैं अथवा होती हैं, वे वर्तमान काल के अंतर्गत आती हैं। जैसे सूर्य पूर्व दिशा से उदय होता है, विद्यार्थी प्रतिदिन स्कूल जाते हैं, आकाश में तारे टिमटिमाते हैं, सत्य की जीत होती है। काल को उसकी क्रिया के रूप से पहचाना जा सकता है। इन तीनों कालों के भेद भी होते हैं, जिन्हें आप अगली कक्षा में पढ़ेंगे। आओ दोहराएं। अब हम दोहराते हैं कि हमने पाठ में क्या पढ़ा है। क्रिया के होने का समय काल कहलाता है। काल के तीन भेद हैं, भूतकाल, वर्तमान काल, भविष्यत काल। बीता हुआ समय भूतकाल कहलाता है। चल रहा समय वर्तमान काल कहलाता है। आने वाला समय भविष्यत काल कहलाता है। I hope आज हमने अपने पाठ में जो पढ़ा वो आपको समझ आ गया होगा। हमने पढ़ा काल, क्रिया के जिस रूप से उसके होने के समय का बोध हो उसे काल कहते हैं। जैसे मैंने पाठ पढ़ा।
काल के तीन भेद होते हैं, भूतकाल, वर्तमान काल, भविष्यत काल। भूतकाल मीन्स बीता हुआ समय। क्रिया के जिस रूप से हमें उसके बीते हुए समय का बोध हो, भूतकाल कहलाता है। जैसे मैं नाना जी के घर गया था। वर्तमान काल क्रिया के जिस रूप से उसका वर्तमान समय में होने का बोध हो, मीन्स जो क्रिया है वो वर्तमान अभी हाल में हो रही है, उसे वर्तमान काल कहते हैं। जैसे अध्यापिका पाठ पढ़ा रही है। भविष्यत काल क्रिया के जिस रूप से उसके भविष्य में होने का बोध हो, मीन्स भविष्य में आने वाले समय में कार्य के होने की संभावना हो, उसे भविष्यत काल कहते हैं। जैसे शायद कल वर्षा होगी। आप सभी ने अपने पाठ को अच्छे से पढ़ना है, समझना है। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।